बढ़ती महंगाई, गिर्ती विकास दर, रुकी परियोजनाई, स्थिरुत पादन, बेरोजगारी, काला धन, भरष्टाचार, नई सरकार के सामने चुनोतियां कम नहीं, जवाब एक है सबका साथ सबका विकास, हम सबका विकास चाहते हैं, लेकिन सबका साथ उत्रा ही अनिवाद है बजट 2014, सरकार की सूच का आइना, कुछ खदम जो देंगे देश को नई दिशा महगाई परलगाम, अर्थ विवस्था को बढ़ावा, क्रिशी और ग्रामीन विकास को बढ़ावा, और द्योगिक विकास को प्रोत्साहन बुन्यादी धाचे में सुधार, वित्यक शित्र का विकास, रोजगार और जन कल्या, संस्कृति और परियावरंट सनरक्षन, पूर्वोत्तर और जम्मू कश्मीर का खास खयाल, राश्ट्रिय सुरक्षा, कोशिश रंग लाने लगी विकास दर इस साल 5.4 से 5.9 प्रतिशत रहने का अनुमान, अगले दो-तीन सालों में 7 प्रतिशत पार करना तै ठोक महंगाई दर जुलाई 2014 में गिरकर 5.19 प्रतिशत हुई खुद्रा महगाई दर में गिरावट अप्रेल 2014 में 8.6 प्रतिशत जुलाई में गिरकर हुई 7.9 प्रतिशत उत्पाद शुल्क में छूट के बाद पैसेंजर कार की बिक्री लगातार तीसरे महीने बढ़ी 7 प्रतिशत से ज्यादा किव्रिद्धी नए ओर्डर्स मिलने से HSBC मैनुफैक्टरिंग PMI जुन में 5.5 जुलाई में बढ़कर 53 के स्तर पर बुन्यादी धाचे के विकास ने पकली रफ्तार, कोर इंफ्रा सेक्टर का विकास जुन में 9 महीनों के उचितम स्तर पर जुन 2014 में कैपिटल गुड्स के उत्पादन में 23 प्रतिशत की बढ़ोत्तरी, खराब मौनसून के बावजूद अन्निका प्रयाप्त भंडा, विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ा, जुलाई 2013 में 277 अरब डॉलर, जुलाई 2014 के अंत में 320 अरब डॉलर, चालुखाता जीडीपी के दो प्रतिशत स्तर पर लाने का लक्षे, संरचनात्मक सुधारों पर जो, मिनिममम गवर्मेंट, मैक्सिमम गवर्नेंस का धे, ये तो बस शुरुवात भर है, इरादों को पंख लगा दिये हैं हमने, अब सामने है खुला आस्मा झालुथा खुला झालुथा